You're not even strong.
Excuse me? You think these just come like this?
तो hello guys, my name is Dhruv and you are watching wrestling Verse. अब देखो भाई, हर किसी को डब्ल्यू डब्ल्यू देखना बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन एक चीज़ जो हमें बहुत ज़्यादा ऐसे समझ नहीं आती वो ये है कि भाई जितने भी फीमेल सुपरस्टार्स हमारे डब्ल्यू डब्ल्यू में हमें दिखाई देती हैं उनमें से काफ़ी सारी ऐसी सुपरस्टार होते हैं जिनकी पास्ट हिस्ट्री हमें नहीं पता होती, उनके उनके बारे में कुछ फैक्ट्स हमें नहीं पता होते। तो मैंने सोचा क्यों ना अगर इतना वुमेन्स रेवोल्यूशन हो रहा है,
In the first ever all-women's pay-per-view WWE Evolution.
Lita का रिटर्न कुछ टाइम पहले हो चुका है, हमें कुछ टाइम पहले ट्रिश स्ट्रैटस भी रिटर्न करते हुए दिखाई दिया, मिकी जेम्स टीएनए से डब्ल्यू डब्ल्यू में आई है, तो क्यों ना कुछ फीमेल सुपरस्टार्स के बारे में आपको कुछ ऐसी चीज़ें बता दी जाए जो आपको कभी भी किसी ने भी नहीं बताई होंगी। तो यहाँ पे एक बैट लगाते हैं, अगर वीडियो के एंड तक आपको कोई ऐसी नई चीज़ पता चलती है जो आपको पहले नहीं पता होगी तो आप वीडियो को लाइक या फिर सब्सक्राइब करोगे चैनल को, और अगर नहीं पसंद आएगी तो आप वहाँ से जा भी सकते हो भाई सिंपली। लेकिन हो सकता है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे और मेरा काम अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। हम चलेंगे वीडियो की तरफ और मैं आपको ये पहले ही बता दूँ, मैं कुछ ऐसे सुपरस्टार्स की बात नहीं करने वाला जो अभी अभी हैं डब्ल्यू डब्ल्यू में, मतलब जो पहले रही हैं उनके बारे में भी यहाँ पे बात होगी। और टेंशन ना लो, अगर आपके कुछ फेवरेट सुपरस्टार मेल सुपरस्टार है तो उनकी भी कुछ बातें हम इस वाली वीडियो में कर लेंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं भाई एलेक्सा ब्लिस के बारे में। हम देखो भाई हर किसी को पता है एलेक्सा ब्लिस का कैरेक्टर अभी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा है,
Fiend. Oh, wait a minute. Bliss.
लेकिन क्या आपको पता है कि एलेक्सा ब्लिस के टाइम एक ऐसा भी उनका करियर में टाइम रहा है जब उनकी हालत इतनी ज़्यादा खराब थी कि भाई उन्होंने उनको रिंग अनाउंसर का काम करना पड़ा था। जी हाँ, उनका करियर एक्चुअल में शुरू जो हुआ था वो 2014 में हुआ था डब्ल्यू डब्ल्यू में एनएक्सटी में, लेकिन उससे पहले 2013 में उनको एनएक्सटी के लिए एक रिंग अनाउंसर्स की जॉब मिली थी और उनको उनका उनकी जो हिस्ट्री है वो इतनी ज़्यादा खराब रही है, उनका डब्ल्यू डब्ल्यू में एक्सपीरियंस उस टाइम पर इतना ज़्यादा खराब रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू को उनको सिर्फ एक अनाउंसर की तरह ही रखना पड़ा था। लेकिन जब उन्होंने एक्चुअल में देखा कि भाई ये बंदी तो बहुत ज़्यादा फेमस हो रही है, सुपरस्टार बहुत ज़्यादा फेमस हो रही है, इसको लोग पसंद कर रहे हैं और अनाउंसर का रोल ये बहुत अच्छे से निभा रही, तो उसके बाद उनको कुछ नए गिमिक्स दिए गए और उसके बाद वो गिमिक्स थोड़े बहुत फेल भी हुए, लेकिन अभी के टाइम पे वो कितनी बड़ी सुपरस्टार बन चुकी है हर किसी को पता। तो, तो एलेक्सा ब्लिस की एक ये हिस्ट्री रही है कि उनको पहले रिंग अनाउंसर का भी काम दिया गया था। बात करते हैं भाई पेज के बारे में। हम देखो हर किसी को पता है पेज एक टाइम पे कितनी ज़्यादा फेमस नहीं है और वो अभी भी फेमस है। अगर वो अभी भी रिंग में आ जाती हैं, अभी वो डब्ल्यू डब्ल्यू में अपना रिटर्न कर लेती हैं, तो उनको कितनी ज़्यादा हाई व्यूअरशिप मिलने वाली है हर किसी को पता है और बहुत सारे लोग डब्ल्यू डब्ल्यू को देखने वाले हैं जिन्होंने एक टाइम पे देखना छोड़ दिया था। तो मैं आपको बता दूँ एक्चुअल में पेज एक एक्स डब्ल्यू डब्ल्यू सुपरस्टार के साथ रिलेशनशिप में थी और उस बंदे का नाम था एल्बर्टो डेल रियो। मेरे ख्याल से काफ़ी सारे बंदे जो है एल्बर्टो डेल रियो को जानते भी होंगे। अगर आप नहीं जानते तो क्या कर रहे हो भाई, पुराना डब्ल्यू डब्ल्यू देखो, एल्बर्टो डेल रियो बहुत बड़े एक सुपरस्टार रहे हैं।
It really is him. With the war hero, Zeb. I mean, Zeb Colter and Alberto.
लेकिन जब वो रिलेशन में थे तो उनका जो रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा एक्चुअल में टॉक्सिक चल रहा था। और मैं आपको बता दूं, एक बेसिकली पेपर व्यू में डब्ल्यू डब्ल्यू में नहीं, एक इवेंट में, रेसलिंग के इवेंट में ही पेज ने प्रपोज करा था एल्बर्टो डेल रियो को।
और उसके बाद वो अपने रिलेशनशिप में आए थे और दोनों मैरिज भी करने वाले थे, लेकिन भाई कुछ एल्बर्टो डेल रियो के कुछ कारनामों के कारण उन्होंने जेल जाना पड़ गया और उसी वजह से डब्ल्यू डब्ल्यू से उन्हें फायर कर दिया गया। और उसी के बाद पेज को भी एक लाइफ थ्रेटनिंग इंजरी हो गई और उनको भी डब्ल्यू डब्ल्यू से निकाल दिया गया। लेकिन भाई उनका जो रिलेशन था वो इतना ज़्यादा खतरनाक तरीके से टॉक्सिक चला कि भाई दोनों एक साथ नहीं रह पाए और दोनों भाई बिल्कुल अलग हो गए। और इस टाइम पर भाई पेज अपनी अलग मैरिज करके बैठी हुई है और एल्बर्टो डेल रियो के तो भाई अलग ही हाल चल रहे हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू अभी भी उनके साथ कोई काम नहीं करना चाहता। तो आप यहाँ से देख सकते हैं टॉक्सिक रिलेशन कितना ज़्यादा इफेक्ट कर सकता है आपके पूरे करियर पे। बात करते हैं साशा बैंक्स और शेमस के बारे में। हर किसी को पता, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ, साशा बैंक्स एक्चुअल में मैरिड है एक डब्ल्यू डब्ल्यू के कॉस्ट्यूम डिजाइनर सारथ टॉन से।
Your husband on a weekly basis on the road.
Yeah. Yes, it's very nice. I'm very fortunate. It's really
ये मैंने आपको एक अपनी पुरानी वीडियो में भी बताया हुआ, अगर आपने नहीं देखी तो उसको जा, जाके चेकआउट कर लेना, उसका लिंक आपको फ्लैश होता हुआ दिख रहा होगा। तो बेसिकली उनके उन्होंने एमटीवी के एक इंटरव्यू में ये चीज़ रिवील करी थी जब उनसे पूछा गया कि भाई तुम्हारा क्रश कौन है डब्ल्यू डब्ल्यू में, तो वहाँ पे उन्होंने ये चीज़ बताई कि मेरा क्रश जो है वो शेमस है। अब देखो हर किसी को पता है डब्ल्यू डब्ल्यू में शेमस के बाद भी, शेमस के अलावा भी बहुत सारे और यहाँ पे हैंडसम सुपरस्टार है, लेकिन शेमस के बारे में उन्होंने बताया तो भाई सारे शौक हो गए कि भाई शेमस है। और उस टाइम पर उनका जो कैरेक्टर था वो भी थोड़ा सा अजीब सा ही चल रहा था। आपको पता भाई वो कैसे बाल खड़े करके आते थे और कैसे उनकी बियर्ड होती थी। तो हाँ, जो यहाँ पे साशा बैंक्स है उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में ये चीज़ बताई कि भाई उनके जो यहाँ पे क्रश है वो शेमस है। और आयरिश मैन हर किसी के फेवरेट नहीं होंगे, लेकिन हाँ वो बहुत बढ़िया काम करता है कंपनी में और साशा बैंक्स को भी वही चीज़ पसंद आती है। तो साशा बैंक्स ने अपना एक सीक्रेट रिवील करा था, हो सकता है इस बारे में आपको ना पता हो तो मैंने आपको बता दिया। अगली चीज़ पे चलते हैं और बात करता है भाई लीटा के बारे में। देखो भाई लीटा का करियर डब्ल्यू डब्ल्यू में बहुत ज़्यादा फाड़ रहा है। अगर आपने पुराना डब्ल्यू डब्ल्यू नहीं देखा एटीट्यूड एरा का, तो मैं आपको बता दूँ वो टीम अप होती थी भाई हार्डी बॉयज से, और टीम एक्सट्रीम उस टीम को कहा जाता था। और उस वाली टीम ने भाई इतने बड़े बड़े सुपरस्टार्स के साथ पंगे लिए हुए डडली बॉयज़ के साथ, और यहाँ पे एज और क्रिश्चियन, और मतलब बहुत ज़्यादा तगड़ी यहाँ पे फाइट्स उन्होंने ली है। और मैं आपको ये भी ये भी चीज़ बता दूँ, एक्चुअल में लीटा अपने बारे में बहुत सारे अपने करियर के बारे में काफ़ी चीज़ें बता चुकी हैं।
So I went down to Mexico, and um, I, there was not internet. There wasn't.
लेकिन जब वो एक्चुअल में रिटायर हुई थी पहले, अभी तो वो रिटर्न कर चुके हैं, लेकिन जब वो पहले रिटायर हुई थी तो उसके बाद 2010 और 2012 के बाद उन्होंने एक्चुअल में डब्ल्यू डब्ल्यू में काम करना शुरू करा back stage as a writer. जी हाँ, वो फीमेल सुपरस्टार्स की राइटिंग मतलब उनकी स्क्रिप्ट्स वगैरह लिखती थी। और काफ़ी सारे लोगों को ये चीज़ नहीं पता कि भाई 2012 से लेकर 2015 तक काफ़ी सारी फीमेल जो स्टोरी लाइन्स चली हैं वो यहाँ पे लीटा ने लिखी हुई थी और उसमें लीटा का बहुत ज़्यादा रोल रहा था। क्योंकि क्यों ना हो यार, लीटा इतनी ज़्यादा एक्सपीरियंस सुपरस्टार रही हैं, उन्होंने इतने सालों से यहाँ पे रेसलिंग बिजनेस में काम करा है, तो ऑब्वियसली उनको बहुत ज़्यादा ऐसी नॉलेज थी और इसी वजह से उन्होंने काफ़ी ज़्यादा तगड़ी स्टोरी लाइन्स चलाई थी चलाई थी और हमें बहुत बढ़िया बढ़िया स्टोरी लाइन्स दिखाई दी थी। और अगर आपको ये चीज़ नहीं पता थी, मैंने आपको बता दी, लीटा ने बैक स्टेज भी बहुत ज़्यादा काम किया है। अगली चीज़ पे बात करेंगे और यहाँ पे मैं बात करने वाला भाई the power couple, ex power couple Nikki Bella और जॉन सीना के बारे में। जब ये दोनों रिलेशनशिप में थे तो भाई दोनों बहुत ज़्यादा फेमस थे, लेकिन किसी ना किसी वजह से इन दोनों के बीच में जो है दूरियां बढ़ गई और दोनों जो है अलग हो गए। लेकिन हर किसी को ये चीज़ नहीं पता कि एक्चुअल में निकी बेला जब जॉन सीना से शादी करने वाली थी तो वो पहले उनके हस्बैंड नहीं थे, उन्होंने पहले भी मैरिज करी हुई थी जो भाई उन्होंने जॉन सीना और अपनी मदर को भी नहीं बताई थी। जी हाँ, ये एक बहुत ही बड़ा सीक्रेट है जो मैंने आपको बता दिया। एक्चुअल में हुआ ये था कि भाई जब वो 20 साल की थी, जब वो हाई स्कूल में थी, तो उनका एक बेसिकली एक क्रश था जिसके साथ उन्होंने शादी करी थी और उसके बाद 3 साल बाद ही उन्होंने जो है यहाँ पर डाइवोर्स ले लिया था, क्योंकि वो जो रिलेशन था, वो जो मैरिज थी, वो बिल्कुल भी नहीं चली थी। और वो बताते कि भाई वो वाला जो उनका डिसीजन था उनकी लाइफ का सबसे ज़्यादा ख़राब डिसीजन था। जी हाँ, तो उसके बाद उन्होंने वहाँ से डाइवोर्स लिया और उसके बाद वो जॉन सीना की लाइफ में आई, मतलब उनका करियर भी बहुत ज़्यादा बढ़िया चला। और उसके बाद एक्चुअल में टोटल डीवास पे डब्ल्यू डब्ल्यू के चैनल पर, मतलब जो टोटल डीवास का चैनल है उस पर अभी भी लिटरली यहाँ पे एक पूरी वीडियो है, मतलब कंटेंट उसमें भी निकाल लिया कि भाई जब यहाँ पे जो निकी बेला वो कन्फेस कर रही हैं जॉन सीना को और उनका रिएक्शन रिकॉर्ड कर रही हैं, कंटेंट कैसे निकालना है भाई वो डब्ल्यू डब्ल्यू से कोई सीखे, आप अभी भी जाके उस वीडियो को देख सकते हो। तो हाँ, ये एक ऐसा सीक्रेट था जो उन्होंने पहले नहीं बताया था, लेकिन हाँ जब जॉन सीना को उन्होंने बताया तो उनका क्या रिएक्शन था आप उस वीडियो में जाके देख सकते हो, वरना मैं आपको यहाँ पे भी दिखा रहा हूँ। तो एक यहाँ पे सीक्रेट था उनकी लाइफ का जो मैंने आपको बता दिया। तो ऐसे मैंने आपको कुछ यहाँ पे फैक्ट्स बताए, कुछ ऐसी चीज़ें बताई जो हो सकता है आपको ना पता हो। तो मैं ऐसी बहुत सारी और वीडियोज़ आपके लिए लाता रहता हूँ और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो यार, ऐसा आपको बहुत सारा कंटेंट मिलेगा और आपको मैं कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करने वाला अपने कंटेंट से। तो हम मिलेंगे भाई लोग नई वीडियो में, वीडियो का प्लीज़ लाइक कर देना। मिलता है नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।